नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Free Education में। दोस्तों, इस साल के Current Affairs के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 500 क्वेश्चन की हमारी सीरीज चल रही है, इस क्वेश्चन सीरीज का हम चौदहवा पार्ट लेकर आए हैं। इससे पहले हम तेरह पार्ट अपलोड कर चुके हैं, तो यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे तो आप हमारे पुराने वीडियो को भी देख सकते हैं। और दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने जितने भी क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं ना, सारे के सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन हैं और इन सभी क्वेश्चन को हम बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में हल करेंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से शुरू कर लेते हैं। नंबर फर्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की सबसे कम उम्र के लेखक के रूप में किसे मान्यता दी गई है? तो देखिए दोस्तों, जितने भी क्वेश्चन इस वीडियो लेक्चर में लाया हूं, यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं, इसके बाद मैं आंसर बताऊंगा। और क्वेश्चन के रिलेशन में जितने भी एक्स्ट्रा फैक्ट बन सकते हैं उन सभी फैक्टों को समझाऊंगा। तो देखो दोस्तों, विश्व के सबसे कम उम्र के लेखक के रूप में मान्यता दी गई है अभिजीता गुप्ता को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो फोटो आप देख पा रहे होंगे ये अभिजीता गुप्ता की फोटो है और हम इनके बारे में जान लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, जो अभिजीता गुप्ता है ना, ये सात साल की हैं और ये जो हैं ये कक्षा सेकंड में पढ़ती हैं और ये जो हैं ये गाजियाबाद से बिलोंग करती हैं, ठीक है। इनको जो है इंटरनेशनल बुक ऑफ रिकॉर्ड ने दुनिया की सबसे कम उम्र की लेखिका के रूप में मान्यता दी है और इनको जो है एशिया बुक ऑफ रिकॉर्ड ने ग्रैंड मास्टर इन राइटिंग का खिताब भी दिया है, ठीक है। और इन्होंने जो है हाल ही में हैप्पीनेस ऑल अराउंड शीर्षक वाली पुस्तक लिखी है, ठीक है। इन्होंने कौन सी पुस्तक लिखी है? तो हैप्पीनेस ऑल अराउंड नामक इन्होंने एक पुस्तक लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो देखो दोस्तों, पंद्रहवें जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता की है सऊदी अरब ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात हुई है जी ट्वेंटी की, तो जो जी ट्वेंटी है, मैं आपको बता दूं कि लोग जनरली इसको सोचते हैं कि ये बीस देशों का संघ है, लेकिन नहीं, ये जो है ये उन्नीस देशों, ठीक है, ये जो है ये उन्नीस देशों और एक यूरोपीय यूनियन का संघ है, ठीक है, एक यूरोपीय यूनियन का संघ है। और देखिए दोस्तों, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में इसकी स्थापना की गई थी। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, नमामि गंगे परियोजना के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो दोस्तों, नमामि गंगे परियोजना के नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं चाचा चौधरी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। जो चाचा चौधरी है ना दोस्तों, यह एक लोकप्रिय भारतीय कॉमिक्स पुस्तक के चरित्र हैं जिसकी रचना कार्टूनिस्ट प्राण कुमार शर्मा ने की थी, ठीक है। और जो नमामि गंगे परियोजना है ना, यह केंद्र सरकार की एक योजना है जिसे दो हज़ार चौदह में शुरू किया गया था और इसका उद्देश्य जो है गंगा नदी के प्रदूषण को कम करना तथा गंगा नदी के संरक्षण के प्रति लोगों को जागरूक करना है ताकि गंगा नदी को प्रदूषण से मुक्त किया जा सके। नेक्स्ट क्वेश्चन है, परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर ने दुनिया के टॉप 500 सबसे शक्तिशाली गैर वितरण कंप्यूटर सिस्टम की सूची में कौन सा स्थान प्राप्त किया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर है ना, यह एक भारतीय सुपर कंप्यूटर है और इसने जो है दुनिया के टॉप 500 सबसे शक्तिशाली गैर वितरण कंप्यूटर सिस्टम की सूची में तिरसठवां स्थान प्राप्त किया है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। मैं आपको बता दूं कि परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर को जो है नेशनल सुपर कंप्यूटर मिशन के तहत तैयार किया गया था और इसकी यदि हम स्पीड की बात करें तो पाँच दशमलव दो छः सात पेटा फ्लॉप्स जो है इसकी स्पीड है। और इस सूची में यदि हम बात करें कि सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर किस देश का रहा तो जापान का रहा, ठीक है। और जापान के इस सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर का नाम क्या है तो फुकागू सुपर कंप्यूटर जो है इसका नाम है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है 2020 का गोल्डन बॉय अवार्ड किसने जीता है? तो दोस्तों 2020 का गोल्डन बॉय अवार्ड जीता है एर्लिंग हॉलैंड ने। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों ये जो एर्लिंग हॉलैंड है ना, ये नॉर्वे देश के फुटबॉलर हैं और एर्लिंग हॉलैंड को ये पुरस्कार जो है 2019-20 में 44 गोल पूरे करने के लिए प्रदान किया गया है। और देखिए दोस्तों ये जो पुरस्कार है ये इटालियन न्यूज़पेपर टूटो स्पोर्ट ने प्रदान किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ ने स्मार्ट शहरों के लिए पॉलिसी रोड मैप को आगे बढ़ाने के लिए भारत के कितने शहरों का चयन किया है? तो देखो दोस्तों सबसे पहले हम आंसर जान लें, फिर इस क्वेश्चन के बारे में डिटेल देखेंगे। तो कितने शहरों का चयन किया है? चार शहरों का चयन किया है। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ ने नवंबर 2020 को स्मार्ट शहरों के लिए पॉलिसी रोड मैप को आगे बढ़ाने के लिए 22 देशों के 36 शहरों का चयन किया है, ठीक है। 22 देशों के 36 शहरों का चयन किया है और इन 36 शहरों में से चार जो हैं ये भारतीय शहर हैं, ठीक है। वो चार भारतीय शहर कौन-कौन से हैं? तो पहला है बेंगलुरु, दूसरा है हैदराबाद, तीसरा है फरीदाबाद और चौथा है इंदौर, ठीक है। इंदौर भी इसमें शामिल है। और देखो दोस्तों यहाँ पर बात हुई है डब्ल्यू ई एफ की, ठीक है। तो इसका फुल फॉर्म क्या होता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम इसका फुल फॉर्म होता है। हिंदी में इसको कहा जाता है विश्व आर्थिक मंच, ठीक है। और यह एक गैर लाभकारी एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। इसकी स्थापना 1971 में की गई थी और इसका जो हेडक्वार्टर है ये स्विट्जरलैंड के जेनेवा में स्थित है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है 2020 में पहला पीसी महालनोबिस पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? तो देखो दोस्तों जो पीसी महालनोबिस पुरस्कार है ना, इसकी शुरुआत वर्ष 2020 से ही की गई है, ठीक है। और जो पहला पीसी महालनोबिस पुरस्कार है ये दिया गया है सी रंगराजन को। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। मैं आपको बता चुका हूं कि जो पीसी महालनोबिस पुरस्कार है इसकी शुरुआत इसी वर्ष 2020 में की गई है। और किसके द्वारा की गई है? तो सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के द्वारा की गई है। और जो सी रंगराजन हैं, इनको राष्ट्रीय आय के आकलन से संबंधित मुद्दों का समाधान करने के लिए ये पुरस्कार दिया गया है। और जो पीसी महालनोबिस हैं, ये कौन थे? तो ये प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक और सांख्यिकीविद थे, ठीक है। और इन्हीं के जन्म दिवस के उपलक्ष्य पर हम हर साल 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाते हैं, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन ब्रिक्स सीसीआई की सलाहकार नियुक्त होने वाली देश की पहली महिला बनी है? तो दोस्तों ब्रिक्स सीसीआई की सलाहकार नियुक्त होने वाली पहली महिला बनी है टीना ढाबी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो फोटो आप देख पा रहे होंगे ये टीना ढाबी की फोटो है। देखो दोस्तों, जो आईएएस टीना ढाबी हैं इनको ब्रिक्स सीसीआई, सीसीआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो chamber of commerce and industry, ठीक है। तो ब्रिक्स सीसीआई यंग लीडर्स कार्यक्रम 2020 से 2023 के लिए इंडियन चैप्टर का तीन साल के लिए इनको सलाहकार नियुक्त किया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, ममता अभियान की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो देखो दोस्तों, जो ममता अभियान है इसकी ब्रांड एम्बेसडर है माधुरी दीक्षित। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर सिद्धार्थ नगर स्टेशन रखा गया है, यह स्टेशन किस राज्य में स्थित है? तो देखिए दोस्तों, जो नौगढ़ रेलवे स्टेशन है इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? सिद्धार्थ नगर रेलवे स्टेशन रखा गया है, ठीक है। और यह जो रेलवे स्टेशन है ये उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थ नगर जिले में स्थित है। कहाँ पर? उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थ नगर जिले में स्थित है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला जैविक मसाला बीज पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि गुजरात में जीरा और सौंफ के बीज के उत्पादन के लिए, ठीक है, किस किस के बीज के उत्पादन के लिए? तो जीरा और सौंफ के, ठीक है, जीरा और सौंफ के बीज के उत्पादन के लिए देश का पहला जैविक मसाला बीज पार्क स्थापित किया जाएगा, ठीक है। इसकी घोषणा जो है ये गुजरात के सीएम विजय रूपानी ने कर दी है। चूंकि ये देश का पहला जैविक मसाला बीज पार्क है इसलिए क्वेश्चन और भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, फैज़ाबाद का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों जो फैज़ाबाद है, इसका जो फैज़ाबाद है ये उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है, ठीक है, और इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो अयोध्या रखा गया है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और इसी प्रकार से जो इलाहाबाद है इसका नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो इलाहाबाद का नाम बदलकर रखा गया है प्रयागराज। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेटर नजीब तारकई जिनका हाल ही में निधन हो गया है, यह किस देश के प्रसिद्ध क्रिकेटर थे? तो देखो दोस्तों, क्रिकेटर नजीब तारकई इनका जो है हाल ही में एक रोड एक्सीडेंट में निधन हो गया है। ये इनकी फ़ोटो है और इनकी यदि हम एज की बात करें तो इनकी एज जो है ये उनतीस वर्ष की थी और ये जो है ये अफगानिस्तान के फेमस क्रिकेटर थे। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों।
अगला हमारा क्वेश्चन है, आईपीएल टीम दिल्ली डेयर डेविल्स का नाम बदलकर क्या रखा गया है? तो देखो दोस्तों, जो IPL team Delhi Daredevils है इसका नाम बदलकर रखा गया है दिल्ली कैपिटल। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ease of doing business index 2020 में भारत की रैंकिंग क्या रही? तो देखो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको याद रखना है कि ये जो ease of doing business index है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो ये जो है ये वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। और इस इंडेक्स में यदि हम बात करें कि पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है, तो पहले स्थान पर रहा है न्यूजीलैंड देश, ठीक है। जो न्यूजीलैंड देश है ये पहले स्थान पर रहा है। और इस इंडेक्स में अपने देश भारत की रैंकिंग की यदि हम बात करें तो अपना देश भारत जो है ये तिरसठवें स्थान पर है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो देखो दोस्तों, वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक 2020 में भारत रहा है पांचवें स्थान पर। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। ये जो सूचकांक है ये international environmental think tank Germanwatch के द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। इसमें भारत जो है ये पांचवें स्थान पर रहा है। और पहले स्थान पर कौन सा देश रहा है? तो जापान जो है ये पहले स्थान पर रहा है। देखिए दोस्तों, इसी प्रकार से इसी क्रम में आपसे एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा और आप कंफ्यूज हो जाएंगे, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को भी ऐड किया है। क्वेश्चन में पूछा गया है कि वैश्विक जलवायु प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो देखो दोस्तों, वैश्विक जलवायु प्रदर्शन सूचकांक 2020 में भारत रहा है नौवें स्थान पर, ठीक है। यदि वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक पूछा जाता तो अपना देश भारत जो है ये पांचवें स्थान पर रहा है, लेकिन वैश्विक जलवायु प्रदर्शन सूचकांक पूछा गया है तो अपना देश भारत जो है ये नौवें स्थान पर रहा है, ठीक है। और ये सूचकांक भी किसके द्वारा जारी किया गया है? तो ये सूचकांक भी जर्मन वॉच के द्वारा ही जारी किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माया सैंडू किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि जो माया सैंडू हैं इन्होंने हाल ही में इगोर डोडन को हराया है, ठीक है, इगोर डोडन को हराया है और ये माल्डोवा की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, यहाँ पर बात हुई है माल्डोवा की, तो जो माल्डोवा है इसकी राजधानी क्या है? तो चियोनु आउ जो है यहाँ की राजधानी है। और यहाँ की जो करेंसी है वो क्या है? तो माल्डोवन लियो जो है यहाँ की करेंसी है, ठीक है। और ये जो आप फोटो देख पा रहे होंगे ये माया सैंडूस की फोटो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट किराना किससे संबंधित है? तो देखो दोस्तों, जो प्रोजेक्ट किराना है ना ये महिला उद्यमियों से संबंधित है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, हाल ही में मास्टर कार्ड ने United States Agency for International Development के साथ में मिलकर महिला उद्यमियों के लिए प्रोजेक्ट किराना की शुरुआत की है। ये जो कार्यक्रम है इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो महिलाओं द्वारा संचालित किराना दुकानों पर डिजिटल भुगतान को बढ़ावा देना जो है इस कार्यक्रम का प्रमुख उद्देश्य है। और देखो दोस्तों, यहाँ पर बात हुई थी मास्टर कार्ड की, तो मास्टर कार्ड से एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा कि मास्टर कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो वसीम करीम जो हैं ये मास्टर कार्ड के ब्रांड एम्बेसडर हैं। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल एम्प्लॉयबिलिटी रैंकिंग 2020 में कौन सा भारतीय इंस्टीट्यूट सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला इंस्टीट्यूट बन गया है? तो देखो दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि ग्लोबल एम्प्लॉयबिलिटी रैंकिंग 2020 में जो भारतीय संस्थान है आईआईटी दिल्ली, ठीक है, ये जो इंस्टीट्यूट है ये सबसे ज़्यादा रोजगार देने वाला इंस्टीट्यूट बन गया है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, ये जो रैंकिंग है या फिर ये जो रिपोर्ट है ये French HR consultancy group Emerging and Time Hire ने जारी की है। और इस रैंकिंग में आईआईटी दिल्ली को जो है कौन सा स्थान मिला है? तो सत्ताईसवां स्थान मिला है, ठीक है। और इस रैंकिंग में कैलिफोर्निया ऑफ टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट जो है ये पहले स्थान पर रहा है, ठीक है। कैलिफोर्निया ऑफ टेक्नोलॉजी इंस्टीट्यूट जो है ये पहले स्थान पर रहा है। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टोनी ल्यूइस का निधन हो गया है, वह कौन थे? तो देखो दोस्तों, हाल ही में टोनी ल्यूइस का निधन हो गया है, यह फेमस गणितज्ञ थे। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखो दोस्तों, ये क्वेश्चन जो है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो जो गणितज्ञ टोनी ल्यूइस है ना, इन्होंने जो है गणितज्ञ फ्रैंक डकवर्थ के साथ में मिलकर मौसम के कारण बाधित होने वाले क्रिकेट मैच के लिए उन्नीस सौ संतानवे में डकवर्थ लुईस फार्मूला दिया था। मौसम के कारण जो मैच रद्द हो जाते हैं तो उसके लिए जो है इन्होंने उन्नीस सौ संतानवे में डकवर्थ लुईस फार्मूला दिया था। और इस फार्मूले को आईसीसी ने कब अपनाया था? तो उन्नीस सौ निन्यानवे में अपनाया था, ठीक है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आप राइट साइड देख पा रहे होंगे, ये राइट साइड कौन है? तो ये है टोनी ल्यूइस, ठीक है। और ये जो लेफ्ट साइड आप देख पा रहे होंगे ये कौन है? तो ये फ्रैंक डकवर्थ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला नेक्स्ट क्वेश्चन है, food delivery startup brand Bharat Eat के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो देखो दोस्तों, जो भारत ईट है ना, इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं रवि किशन। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। रवि किशन को सभी लोग जानते हैं, ये जो है ये फेमस भारतीय अभिनेता हैं। और यहाँ से आपको याद रखना है कि ये गोरखपुर के, ठीक है, ये गोरखपुर से लोकसभा सदस्य भी हैं, ठीक है, ये गोरखपुर से लोकसभा सदस्य भी हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। अगला हमारा क्वेश्चन है, एसर इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो देखो दोस्तों, ये क्वेश्चन और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो एसर इंडिया है इसके नए ब्रांड एम्बेसडर बने हैं सोनू सूद। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा एयरपोर्ट एशिया में सबसे कम कार्बन उत्सर्जन करने वाला पहला एयरपोर्ट बना है? तो देखो दोस्तों, जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट दिल्ली है ना, ये जो है ये एशिया में सबसे कम कार्बन उत्सर्जन करने वाला पहला एयरपोर्ट बना है। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों, जब भी बात एयरपोर्ट की होती है तब हमें एएआई की बात ज़रूर करना चाहिए। तो देखिए दोस्तों, भारत में जितने भी एयरपोर्ट हैं ना, उनको कौन रेगुलेट करता है? तो उनको एएआई रेगुलेट करता है, ठीक है। एएआई का फुल फॉर्म क्या होता है? तो एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है इसका फुल फॉर्म होता है। इसको हिंदी में कहा जाता है भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1 अप्रैल उन्नीस सौ पंचानवे को इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर जो है ये न्यू दिल्ली में स्थित है। और वर्तमान में एएआई के अध्यक्ष कौन हैं? तो अरविंद सिंह जो हैं इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर खालवा अल-रुमैथी तीन दिन में सात महाद्वीपों की यात्रा करने वाली विश्व की पहली महिला बन गई हैं। यह किस देश की रहने वाली हैं? तो देखो दोस्तों, जो डॉक्टर खा खालवा अल-रुमैथी है ना, ये तीन दिन में, मैं आपको पूरा बता दूं, ये तीन दिन चौदह घंटे, ठीक है, ये तीन दिन चौदह घंटे और छियालीस मिनट में सात महाद्वीपों की यात्रा करने वाली विश्व की पहली महिला बन गई हैं, ठीक है। ये जो हैं ये संयुक्त अरब अमीरात की रहने वाली हैं। ये कहाँ की रहने वाली हैं? संयुक्त अरब अमीरात की रहने वाली हैं। तो ये नाम जो है ये आपको याद रखना है, डॉक्टर खालवा अल-रुमैथी, ठीक है। ये नाम अपने आप में इम्पोर्टेंट हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, चैलेंजिंग क्वेश्चन है जो कि हम पूछते हैं हमारे प्रीवियस वीडियो से। क्वेश्चन में पूछा गया है कि ग्लोबल जेंडर गैप सूचकांक 2020 में भारत किस स्थान पर रहा है। तो आपके लिए चार ऑप्शन भी दिए गए हैं और यदि आप चाहें तो इस इंडेक्स के बारे में डिटेल भी लिख सकते हैं, जैसे कि इस इंडेक्स में भारत की रैंकिंग क्या रही है, ठीक है, और इस इंडेक्स में जो है टॉप पर कौन सा देश रहा है और ये इंडेक्स जो है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। तो तीन फैक्ट जो हैं आप इस इंडेक्स से लिख सकते हैं। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो ना तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और कम से कम अपने पाँच दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ जो नए लोग हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें ताकि जब भी मैं कोई नया और लेटेस्ट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारा वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और देखिए दोस्तों, जो हमारी टॉप हंड्रेड फाइव हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज चल रही है Current Affairs के, यदि आप चाहें तो इसके पुराने वीडियो भी देख सकते हैं। यहाँ पर आई बटन में मैंने लिंक दे दी है, तो यहाँ से आप हमारे सारे पुराने वीडियो देख सकते हैं, या फिर अभी आपको स्क्रीन पर तीन महत्वपूर्ण वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को ज़रूर देख लें। थैंक यू दोस्तों, मैं मिलता हूं आपको किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।